हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Sarkari Exam Khabri में। दोस्तों कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ स्वस्थ और अच्छे होंगे और अपने प्रिपरेशन में लगे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, हम आए हैं ECIL यानी कि electronics corporation of India limited की ऑफिशियल साइट पर। दोस्तों यहाँ पर ITI, high school ITI लोगों के लिए एक वैकेंसी का नोटिस निकला हुआ है। दोस्तों कॉन्टैक्ट बेसिस पे दोस्तों ये वैकेंसी का नोटिस निकला हुआ है। तो दोस्तों ये भी अपना भारत सरकार एक आ, का उपक्रम है, ऊर्जा विभाग की ये नौकरी है। दोस्तों डिपार्टमेंट अच्छा है दोस्तों। और आपको बता दूं कि जूनियर टेक्नीशियन का ऑन कॉन्टैक्ट बेस पर ये आईटीआई बेस पर ये जॉब निकली हुई है। तो दोस्तों आप इसका डिटेल एडवर्टीजमेंट पढ़ते हैं, इसको डाउनलोड करते हैं इसका एडवर्टीजमेंट और दिखाते हैं आपको क्या क्या मांगा, कैसे आपको अप्लाई करना है। दोस्तों पूरी डिटेल इस वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि इसी तरीके से सरकारी डिपार्टमेंट की वैकेंसी हमारे चैनल पर मिलती रहती। तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि भारत सरकार की उपक्रम है ये हमारा जो जो आती है ये वैकेंसी आती है हमारी ऊर्जा विभाग में। ऊर्जा विभाग की ये वैकेंसी है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर नोटिस निकला हुआ है उन स्टूडेंट के लिए जो आईटीआई किए हुए हैं। आईटीआई से जूनियर टेक्नीशियन आप बन सकते हैं। दोस्तों कॉन्टैक्ट बेसिस पे ये जॉब निकाली गई है। पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। दोस्तों कौन कौन ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, तो दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वाले अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रीशियन वाले अप्लाई कर सकते हैं और फिटर वाले अप्लाई कर सकते हैं। जो आपका अपर एज लिमिट जो आपका रखी गई दोस्तों तीस साल रखी गई है आपके लिए। जो आपका एज का क्राइटेरिया तीस साल का आपका मैक्सिमम एज रखी गई है। आपका जो कंसोलिडेट पेमेंट मिलेगी दोस्तों, पहले साल आपको बीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये मिलेगा, दूसरे साल बाईस हज़ार आपको पाँच सौ अट्ठाईस रुपये मिलेगा और तीसरे साल आपको चौबीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये मिलेगा। दोस्तों ये तीन साल की ऑन कॉन्टैक्ट बेस पर जॉब है। डिपार्टमेंट अच्छा है दोस्तों, लेकिन एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि आपका तीन साल की ये जॉब है, तीन साल का कॉन्टैक्ट बेस पर आपको रखा जाएगा। आगे इनको और अगर अच्छा लगा तो आपका कॉन्टैक्ट बढ़ा भी सकते हैं। तो दोस्तों और देख लेते हैं आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन, आपका सिलेक्शन कैसे होता है, पूरा प्रोसेस इस वीडियो में मिलेगा। दोस्तों एसेंशियल क्वालिफिकेशन जैसे आप देख सकते हो दोस्तों, आपका दो साल का आईटीआई पास होना चाहिए, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, फिटर ट्रेड में या मैकेनिक स्टूडेंट इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में आपका आईटीआई होना चाहिए। और दोस्तों आगे जो और दे रखा है इन्होंने आपका दोस्तों मैंडेटरी कर रखा है, आपके पास अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग भी होनी चाहिए, एक साल का आपका अप्रेंटिस भी होना चाहिए आईटीआई के साथ साथ। तो फ्रेंड्स बात कर लेते हैं रिजर्वेशन एंड रिलैक्सेशन की। तो दोस्तों आपका reservation and relaxation for SC S T OBC and PWD EWS will be as per government directives, यानी कि गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से आपका जो भी आपका रिजर्वेशन एंड रिलैक्सेशन मिलेगा वो आपको गवर्नमेंट रूल के हिसाब से मिलने वाला है। तो एज रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं तो five year for S C S T and three year for OBC and ten more years relaxation for PWD category. तो ये आपका रिलैक्सेशन रहने वाला है दोस्तों, पूरा इसको रीड करिएगा। और आगे दोस्तों देख लेते हैं आपका जो मेथड ऑफ सिलेक्शन, आपका जो सिलेक्शन का प्रोसेस है दोस्तों वो पूरा कैसे रहने वाला है। दोस्तों short listing candidate shall be shortlist trade wise category wise in the trade order of merit based on marks obtained in ITI. आपका जो सिलेक्शन का प्रोसेस है दोस्तों आपका आईटीआई बेस पर है, यानी आपके आईटीआई के मार्क्स आपसे आपका सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि मेरिट बनेगी आपके आईटीआई के मार्क्स से। और दोस्तों आगे दिया गया है the the candidate with higher marks in class ten standard shall be consider in case of future further tie. अगर आपका आईटीआई का मार्क्स आपका टाई होता है तो दोस्तों आपका जो मेरिट बेस है वो हाई स्कूल के नंबर के हिसाब से, कैंडिडेट के हिसाब से आपका और shall be birth birth shall be consider, आपका हाई स्कूल का मार्क्स और डेट ऑफ बर्थ के अनुसार आपका सिलेक्शन होगा। अगर आपका आईटीआई में टाई होता है आपका जो आपका परसेंटेज होता है तो मेरिट बेस बनेगा दोस्तों आपका आईटीआई से। आगे दोस्तों देख लेते हैं जो आपका document verification short short listing the candidate will be called for document verification in Hyderabad email through. जो भी कैंडिडेट का अगर शॉर्ट लिस्ट करते हैं ये लोग, जो भी कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्ट होता है तो आपको ये तो दोस्तों जिस भी कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है उसको ले जाना पड़ता है हैदराबाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और दोस्तों और दोस्तों how to apply, आपको अप्लाई कैसे करना है तो W W dot E C I L dot co dot in पर जाकर गूगल में आप ई सी I L requirement को सर्च करेंगे। कैरियर सेक्शन में जाकर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप आ गए हैं इस साइट पर, यहाँ पर आपको अप्लाई कैसे करना है तो आगे बताता हूँ मैं आपको पूरा। Apply for junior technician on contract basis. तो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ये जॉब है दोस्तों, जैसे आपको बताया तीन साल के लिए आपको ये जॉब प्रोवाइड कराई जाएगी। आपका जो सैलरी का प्रोसेस है वो आपको मैंने अभी दिखा दिया है। तो आपका फर्स्ट ईयर में बीस हज़ार चार सौ अस्सी मिलेगा, सेकेंड ईयर में बाईस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस मिलेगा, थर्ड ईयर में आपको चौबीस हज़ार सात सौ अस्सी रुपये मिलेगा। दोस्तों जो आपका अप्लाई के लिए दोस्तों आपका लास्ट डेट तीस दिसंबर है, तीस दिसंबर तक आपको अप्लाई करना है इसको। बीस तारीख से स्टार्ट हो गया था दोस्तों और तीस तारीख तक लास्ट डेट है दोस्तों, प्लीज़ इसको आप अप्लाई ज़रूर करिएगा। बाकी उन स्टूडेंट के लिए अगर कोई पढ़ाई कर रहा है, अगर कोई भी पढ़ाई नहीं कर रहा है और ऐसे ही बैठा है, खाली बैठा है, तो कुछ समय के लिए आप ये फॉर्म को ज़रूर फिल कर सकते हैं। वो स्टूडेंट जो हैदराबाद जाने के इच्छुक है, यानी कि बाहर जाने के लिए अगर इच्छुक है तो सो फ्रेंड्स बाहर जा सकते हैं, तो आप अगर हैदराबाद जा सकते हैं तो आप फॉर्म का ज़रूर फिल करिए। ऐसे भी फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं क्योंकि आपको एग्जाम में कोई फीस यानी नो फीस, आपको कोई भी फीस नहीं पड़नी है, तो फॉर्म को आप एटलीस्ट अप्लाई कर सकते हैं। आपको अगर मेल आती है तो अच्छी बात है और नहीं आती है तो अपनी प्रिपरेशन में बनाए रखिए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए। कीप वॉचिंग Sarkari Exam Khabri एंड जय हिंद जय भारत। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक की बाय बाय।